हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। राजस्थान में नई भर्ती निकली है होमगार्ड की, आठवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। लगभग चार हज़ार के आसपास Post है। यदि आप जाना चाहते हैं इस भर्ती के बारे में डिटेल से तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। Knowledge TV desiTaau YouTube channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फटाफट SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही अपडेट मिलते रहे। और वीडियो को LIKE नहीं किया तो LIKE कर दीजिएगा, आपका एक LIKE मुझे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने के लिए प्रेरित करेगा। तो देख लेते हैं दोस्तों राजस्थान में भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे Rajasthan Home Guard की वैकेंसी है और अड़तीस सौ बयालीस इसके अंदर पद है, अड़तीस सौ बयालीस। सैलरी कितनी मिलेगी? छः सौ तिरानवे रुपये एक दिन के, छः सौ तिरानवे रुपये पर डे के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी। जॉब लोकेशन आपकी राजस्थान रहेगी, ठीक है। और फीस कितनी रहेगी फॉर्म भरना चाहते हो तो जनरल और ओबीसी की ढाई सौ रुपये फीस है, S C S T E W S M B C की दो सौ रुपये फीस है। फीस कैसे भरनी है? ऑनलाइन तरीके से ही आपको फीस जमा करवानी है। फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे हैं? बारह जनवरी से, लास्ट डेट ग्यारह फरवरी, ठीक है। और अप्रैल दो हज़ार तेईस में आपका P E T P S T physical होगा इसका, ठीक है। आगे चलते हैं जी। एज लिमिट क्या है? अठारह से पैंतीस साल एज लिमिट है। जो छूट होती है वो अलग से दी जाएगी। एज की काउंटिंग एक एक दो हज़ार तेईस इस डेट को काउंट की जाएगी। होमगार्ड की वैकेंसी अड़तीस सौ बयालीस इसके अंदर पद हैं। योग्यता क्या है? आठवीं पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, आठवीं पास, ठीक है जी। प्रोसेस क्या होगा इसमें सिलेक्शन का? फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा पच्चीस नंबर का, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी बीस नंबर इसमें आपके स्पेशल क्वालिफिकेशन, जैसे कि किसी के पास एनसीसी है तो नंबर मिलेंगे, कंप्यूटर डिप्लोमा है तो नंबर मिलेंगे, आईटीआई कर रखे तो नंबर मिलेंगे, स्पोर्ट्स के हैं, स्काउट्स के हैं, ड्राइविंग लाइसेंस के हैं, बीस नंबर इन चीज़ों के हैं। इंटरव्यू भी होगा पाँच नंबर का और मेडिकल एग्जाम होगा। इसमें कोई आपका रिटन टेस्ट नहीं होगा। इन्हीं प्रोसेस पे जो यहाँ पे मैंने बताए हैं, इन्हीं प्रोसेस पे क्या होगा, आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यदि आप आठवीं पास हैं, राजस्थान में होमगार्ड की पद पर काम करना चाहते हैं तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं बारह जनवरी से। इसका जो अप्लाई करने का लिंक और इसका जो नोटिफिकेशन का लिंक है वो टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, टेलीग्राम पे आप विजिट कर सकते हैं। तो ये भर्ती थी आपकी, ग्यारह फरवरी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।